आप देख रहें सिटी पोस्ट लाइव और मैं हूँ आपके साथ हर्शितर प्रताप सी 2024 के लोगसबाद चनाव की रनभेडी बच चुकी है जो तारीक होने वाले हैं वो भी सामने आगए है सीट शेरिंग को लेकर अब जल से जल तमाम दलों को फैसला लेना है इंडिये हो या इंडिया सभी को जल से जल अपना सीट बटवारा अब करना होगा इसको लेकर संजे जहा का बड़ा बयान सामने आया है जद्यू कोटे से मंत्री हैं संजे जहा बिहार सरकार में और बड़ा बयान देते हुए कह गए हैं कि एक से दो दिनों में जो सीट शेरिंग है कौन कहां से चुनाओ लड़ेगा सभी बाते साफ कर दी जाएंगी तो वहीं आपको बता दे राहूल गांधी की भारत जोडो नियाया यात्रा पर भी तंजकस्ते नजर आए हैं संजे जहा क्या कुछ कहा पहले आप वो सुने संजरेती सिर्फ इस स्राइव एक थंडिया धाल कर लुए सेुख मेर दे criticism ड़न का अख the नहां को और कोई समस्या नहीं आई इंडिया लांस का कहना है कि कुछ भी हो जाए मोधी को नहीं आने देंगे अब इसी पर मोधी जी तो अपना यहाल कर लिए जंता करेंगी किसको आणे देना है यह रोक देंगे पबलिक ने तै कर लिया कि अग्ला प्रदानमंत्री बनेंगे और बिहार में जो हम लोगों ने इंटरणल फीडिबैक सब्सक्राइब कर रहे हैं नाम से ले करके और नीचीजों का लेकिन मैं इतना जरूर कहता हूं जो हम लोगा सब्सक्राइब कर रहे हैं जो लोग इसको है बीजेपी के टच्में वहीं लोगी आपने सुना मंत्री संजय जा साफ करते नजर आ रहे हैं कि एक से दो दिनों के भीतर ही जो सीट शेरिंग का फॉर्मूला है बिहार के एंडिये में वो तै कर लिया जाएगा तो वहीं आपको बता दे लोग जन शक्ती पार्टी के राष्ट्रे अध्यक्ष पशुपती पारस एंडिये से नाराज चल रहे ह आपकर उनकी ये नाराजगी है चिराग पासवान को हाज़िपूर की सीट मिलनी लगभगता है बताई जा रही है हाला कि अपचारिक तौर पर इसकी घोछना नहीं हुई है लेकिन इस बात को लगभगता है मैं ना जारा इस पर पशुपती पारस ने अपनी नाराजगी ज नजर नहीं आये संजेजा और कह दिया भाजपा के लोग इस चीज़ को हैंडल कर रहे हैं जो भी कहना होगा वो लोग कह देंगे बता देंगे तो पश्रुपती पारस की नाराज़गी पर कहीं न कहीं जेदियू की चुपी है कुछ भी साफ तोर पर नहीं कहा तो वह इंडि वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद